दोस्तो सेर को जंगल का राजा कहा जाता है और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक माना जाता है उसी तरह से क्या आप जानते हैं पानी का राजा किसे कहा जाता है समुद्र में रहने वाला एक जीव है जिसे सील लायन कहा जाता है इसे समुद्री सेर भी कहा जाता है सी लोयन एक समुद्री प्राणी है जो भालू की पूरवज परजाती मानी जाती है आज मैं आपको इस वीडियो में सी लोयन और सील मचली के बारें बताऊंगा अगर आपने भी तक चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल सस्क्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक देखें वैसे सी लोयन और सील अलग अलग प्राणी है लेकिन इनमें बहुत ही कम अंतर पाए जाते हैं सील लोयन की दुनिया भर में समुद्र में साथ परजाती पाई जाती है नौर्थ अटलांटिक माशागर में इसकी कोई भी परजाती नहीं मिलती है यह पराणी सम्मू में जीवन वेथित करता है सी लाइन और सील में यह एंतर है कि सी लाइन जमीन पर अपने चारों फिलिवर्स का यूज़ करके चलता है जबकि सील उचल कर चलती है इस प्राणी के मुँँ में करीब 38 दाथ होते है सी लाइन बोजन को बहुत कम चवाता है वैस शिकार को सीधे निंगल लेता है इसके कार बहुत चोटे होते हैं लेकिन पानी नहीं जाता है क्योंकि इन में एक जिल्ली बनी होती है सी लाइन को पानी में सब कुछ अच्छे से दिखाई देता है वहीं जमीन पर याच्छे से नहीं देख सकता है सी लाइन का सरीर एक टार्पीडो की तरह होता है इसी कारणिया परानी पानी में असानी से तैर लेता है एक अडल्ट सी लाइन का वजन करीब 363 केजी तक होता है आकार में या करीब 9 फिट होता है वहीं एक फीमेल का वजन 181 केजी तक होता है जबकि उसका आकार करीब 6 फिट तक होता है इनके सरीर पर बाल होते हैं जो आकार में बहुत ही छोटे होते हैं इस पराणी के सरीर पर 4 फिलिपर्स या पंक होते हैं जिनकी मदद से या पानी में तैरते हैं इनी फिलिपर्स की सायते से यह जमीन पर भी चल लेते हैं सी लायन का रंग गहरा भूरा होता है आम तोर पर इनका वोजन छोटी मचलियां होती है यह मचलियों के अलावा उक्टोपस जैसे प्राणी को भी खा जाते हैं एक दिन में करीब यह 18 से 20 केजी तक बोजन खाते हैं सी लायन बड़े समुदरी जीवों का सिकार बनते हैं इनमें से सार्क ब्लू वैल आती है सी लायन करीब 40 किलूमेटर पटी गंटे की रफतार से पानी में तैर सकता है लेकिन केवल खत्रा महसूस होने पर यह सिकार के लिए वह इतना तेज तैरता है आम तोर पर यह 18 किलूमेटर पटी गंटे की रफतार से तैरता है यह प्राणी करीब 20 मिन तक पानी में सांस रोख सकता है इनका जीवन का लगभग 20 वर्स तक होता है यह प्राणी अब बिलूप्त होने की कागार पर है तो दोस्तो आपको यह जानकारी कैसी लगी अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो चैनल से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले